मयंक एक मल्टिनेशनल कमपनी में ब्रांच मैनेजर की जॉब करता था एक दिन मयंक को ओफिस से घर जाने के लिए लेट हो गया था सर्दी की मौसम होने के कारण रात भी जल्दी हो गई थी ठंड भी बहुत शुरू हो चुकी थी रास्ते में चलते चलते मयंक को अचानक एक आवाज सुनाई दी रुक जाओ मयंक वही पर ही रुक गया और पीछे मुड के देखा लेकिन पीछे कोई भी नहीं था फिर से वही आवाज सुनाई दी सामने देखो जैसे ही मयंक ने सामने देखा तो उसे जमीन पर कुछ चमकती हुई चीज दिखाई दी, मयंक दोड़ के उस चीज के पास गया और देखा तो यह कोई साधारन चीज नहीं थी, बलकि एक चमकता हुआ हीरा था, उसने वह हीरा अपने हाथ में लिया, उसकी चमक देखकर मयंक की खुशी का पार ना रहा, ले जमीन के नीचे बहुत सारे हीरे हैं, मयंक खुश हो गया, उसने उस हीरे को अपनी जेब में डाला और जमीन खोदना शुरू किया, करीबन दो फीट खोद काम करने के बाद, अचानक मयंक डर के मारे चिल्लाने लगा, इसके कारण उसका संतुलन खो गया और जमीन पर गिर मैं तुम्हें बहुत सारे हीरे जवेरात भी दूँगा, बस मेरी बात ध्यान से सुनो, मैं जहां जाता हूँ, वहां मेरे पीछे आओ, फिर वहसिर हवा में उड़ा और जंगल की ओर बढ़ने लगा, करीबन एक किलो मीटर चलने के बाद, वहसिर रुख गया, मयंक भी इस जमीन के भीतर बहुत सारे हीरे मोती जवाहरात छुपे हुए हैं, इस जमीन पे खोद काम शरू करो, मयंक खुश हो गया, और उस जमीन को खोदना शुरू कर दिया, खोदते खोदते उस जमीन के नीचे हीरा मोती तो नहीं मिले, बलकि उस सिर का कटा हुआ धर मिला, उ एक लोटा खून, पर मैं एक लोटा खून कहां से लाऊंगा, उस सिर ने कहा, चलो मेरे साथ, वो डरावना चहेरा मयंक को साथ लेकर थोड़ी दूरी पे गया, वहां उसे एक इनसान को जाते हुए देखा, वो सिर बोला, उस इनसान को मार कर उसका खून ले आओ, मयंक डर ग जिन्दगी नर्क बन जाएगी, मयंक ने हाथ जोड़ कर उसे कहा, मुझे माफ कर दो, अगर मैंने उसे मार, तो मुझे पुलिस गिरफ्तार कर देगी, और मुझे जैल जाना पड़ेगा, उस सिर ने अपने तंत्र मंत्र की शक्ती से एक छुरी और लोटा प्रगट किया, और गुसे से बोला, अगर तुम मेरा यह काम नहीं करो गए, तो मैं तुम्हारे पूरे परिवार को मौत के गार उतार दूँगा, मयंक ने मजबूरी में आकर उस आदमी को मार डाला, और उसका खून लेकर उस सिर के पास गया, वो सिर खून को देखकर बहुत खुश और बोला, यह खून मेरे शरीर पे डाल दे, उस सिर के कहने पर मयंक ने खून को उसके शरीर पे डाल दिया, फिर कुछ ही देर में वो कटा हुआ सिर उस शरीर पे जुड़ गया, यह सब देखकर मयंक की हालत अब खराब होने लगी, वो उस भूत को देखकर काफी डर गया जैसे ही वो भूत जिन्दा हुआ तो जोर-जोर से हसने लगा और डरावनी आवाज में बोला तुमने बहुत बड़ी गलती कर दी कि तुम्हें मुझे फिर से जिन्दा कर दिया अब मैं सिर्फ तुम्हें ही नहीं बलकि इस पूरे शहर को मौत के गार उतार दूँगा डर के मारे मयंग के मुह से आवाज भी नहीं निकल रही थी वो अपने जान बचाने के लिए वहां से दोड़ा लेकिन उस भूत ने चलांग लगा कर मयंग को जमीन पे गिरा दिया और बोला मुझे बहुत भूक लगी है अब मैं तुम्हारा मास खाऊंगा जैसे ही उस भूत ने मास खाने के लिए आगे बढ़ा कि तुरंत ही उसका सिर्धर से अलग हो गया मयंग समझ नहीं पाया कि आखिर यह चमतकार हुआ कैसे जब मयंग ने पीछे मुड कर देखा तो एक अगोरी बाबा खड़े थे उस अगोरी बाबा ने कहा जब तुम उस आदमी को मार कर उसका खून ले जा रहे थे तभी मैंने देख लिया था और समझ गया कि कुछ तो बुरा होने वाला है इसी लिए मैं तुम्हारे पीछे पीछे यहां तक चला आया और मैंने अपनी मंत्र की शक्ती से उस भूत को फिर से मार दिया अब तुम निचित होकर अपने घर जाओ अब तुम पर कई खत्रा नहीं है आज भी मयंग उस बात को याद करता है तो उसकी रूह तक कापने लगती है आप लोगों को यह कहानी कैसी लगी कृप्या कमेंट करके जरूर बताए ऐसी और भी कहानिया पढ़ने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद